अलो फ्रेंड्स, वेलकम टू चंदरा इंस्टूट अलहाबाद अज हम मात्रि भासा पे चर्चा करेंगे सबसे पहले एक प्रसना आप से कुछते हैं क्या छेत्री भासा में प्रात्मिक अच्छाओं में सिच्छा दी जानी चाहिए तो इसका उत्तर है नहीं मानक भासा में सिच्छा दी जानी चाहिए जैसे उत्तर पदेश में भोस्पुरी अओधी आदि भासाइब बोली जाती है प्रात्मिक स्कूलों में जो सिच्छा दी जाती है वो हिंदी में हिंदी का ही रूप है भोस्पुरी अओधी लेकिन यहाँ पे जो मानक रूप है वो हिंदी की खड़ी बोली उसमें सिच्छा दी जाती है वो भासा विकास का मानक रूप है तो इस बात का ध्याना रखिएगा चलिए हम आपसे चर्चा करते हैं मात्रि भासा पे सबसे पहले तो मात्रि भासा के संदर में गर्प्रस्ण पमुचा जाएं कि मात्रि भासा साधन है या साध्य है तो मात्रि भासा साधन है अन्य भासाओं के विकास के लिए अन्य भासा भासाओं को समझने के लिए मात्रि भासा एक साधन के रूप में कारे करती है जैसे साधन और साध में अंतर क्या होता है तो मैं आपसे बात करूँ साधन और साध में देखिए अंतर क्या होता है जैसे आपका उद्देश है नौकरी प्राप्त करना तो आपके लिए ये मूल जो उद्देश है जो टार्गेट उद्देश है वो नौकरी है ये साध्य होगा लेकिन साधन के रूप में कारे करेगा आपकी BTC B8 की डिग्री जो आपने BTC B8 की डिग्री ली हुई है वो साधन के रूप में कारे करेगा इस मूल उद्देश तक पहुँचने तक लिए तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी की BTC B8 के डिग्री नौकरी प्राप्त करने के लिए एक साधन है इसी प्रकार से भासा बोलने के लिए भाव अभिव्यक्त करने के लिए अपने विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए मात्रिभासा एक साधन है मात्रिभासा एक साधन के रुप में काले करते हैं अब देखिए हम अगर मात्रिभासा की बात कर रहे हैं तो अगर प्रस्ण आप से ये प्मूछ लिया जाएं कि एक अध्यापक को मात्रिभासा को किस रुप में देखना चाहिए तो एक अध्यापक को मात्रिभासा का सम्मान करना चाहिए क्योंकि मात्रिभासा के सहारे ही वो छात्र के भाव अभ्यति मनोभृति को समझने में सच्छम हो पाएगा और अन्य भासाओं को उसको एक माध्यम बनाते हुए अन्य भासाओं को बता पाएगा तो मात्रिभासा का पूर्तर अध्यापक के दौरा सम्मान किया जाना चाहिए इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा देखे मात्रिभासा के संदर में यह दिमाब से चर्चा करें तो महत्मा गांधी ने क्या कहा प्रसनाता है आया हुआ है परिछाओं में महात्मा गांधी ने क्या का जिस प्रकार से सारीरिक विकास के लिए मा का दूध आवस्यक है उसी प्रकार से मानसिक विकास के लिए मात्रिभासा के अवस्यक्त हाँ ये statement भी आप नोट कर लीजेगा अपनी copy में जो statement मैंने आपको बताया important statement है और परिच्छाओं में अक्सर करके उचा जाता है चलिए मात्रिभासा के संदर में मैं आप से चर्चा करूँ तो देखिए मात्रिभासा ये त्रीभासा त्रीभासा में भी त्रीभासा सूत्र में भी मात्रिभासा आती है यहाँ पे मात्रि भास आ जाएगी राज भास एवं एक विदेशी भास तो मात्रि भास का महत तो आप यहाँ भी देख सकते हैं कि यह त्री भास के अंतर गत भी आती है त्री भास के अंतर गत इसको नोट कर लीज़ेगा कॉपी में कौन-कौन से आते हैं, मात्रि भासा, राज भासा और एक विदेशी भासा, ये आते हैं, देखिए डाटर राम सकल पांडे, क्या करते हैं भई, भासा का प्रथम रूप मात्रि भासा है, ये स्टेटमेंट किसका है, डाटर राम सकल पांडे का है, नोट कर लिजेगा, अगर प्रस निये पूछा जाए कि बालक की प्रतम सिच्छक या सिच्छिका होती है तो बालक की प्रतम सिच्छक या सिच्छिका उसकी मा होती है बालक का प्रतम विद्याले होता है तो उसका घर होता है बालक का प्रतम विद्याले क्या होती है घर होती है बालक की प्रतम भासा मात मात्रिभासा होती है तो इस प्रकार से इन स्टेटमेंट्स को इन कत्नों को भी इन तत्यों को भी आप मन मस्तिक्स में रखिएगा याद रखिएगा देखिए मैं आप से बात करूं अगर प्रस्न ये आ जाए कि बालक की मात्रिभासा मात्र भासा और मात्र भूम में बोली जाने वाली भासा एक ही है तो ये कथन गलत है संटेंस फिर सुनिएगा मात्र भासा और मात्र भूम पर बोली जाने वाली भासा एक ही है ये कथन गलत है किसे मात्र भूम जहां उसका जन्म हुआ है वहाँ पे मालिजे आओधी या भोजपूरी बोली जाती है तो बालक की मात्रिभासा आओधी या भोजपूरी नहीं है बालक की मात्रिभासा हिंदी होगी क्योंकि आओधी और भोजपूरी का विजन में किस से हुआ है हिंदी से हुआ है दूसरे सद्धों में आप ये समझें, ये समझें कि उत्तर प्रदेश में मात्रिभासा क्या है, इस प्रस्ल के जबाब में अगर आ जाएं हिंदी, आवधी, भोषपूरी, उपरियुक्त सभी, तो ये गलत है, कि वहला आप हिंदी लगा कि आईएगा, उत्तर प्रदेश में मात्रिभासा है, हिंदी है, ठीक है, हिंदी की ही वो बोलियां है, अवधी, भोषपूरी ये क्या है, हिंदी का ही एक रूप है, वो बोलियां है, तो बारीक सा जो अंतर है, वो मैंने यहां पर समझाने का प्रयास किया आपको, कि मात्रिभासा और मात्रिभूम में बोली ज सकता है जैसे कि अवधी भोजपूरी वो बोलिया हैं किसकी बोलिया है हिंदी की बोलिया है हिंदी का ही रूप है अवधी भोजपूरी ठीक है तो अगर प्रस्न इस तरह से भ्रमित करते वे आ जाए आपको कि मात्रि भासा वग मात्रि भूम में बोली जाने वाली भासा दोन अब देखिए यहां पे एक statement है इस statement को भी आप तो अब देख लीजिए मा के दूद के साथ जो संसकार और मीठे सब्द मिलते हैं उनके और पाट साला के बीच जो मेल चाहिए वा विदेशी माध्यम से सिच्छा देने में तूट जाता है देखिए मात्मा गांधी ने मात्रिभासा पे पहुत अधिक बल दिया प्रस्न ये भी दिमाग में रखेगा उन्होंने बेसिक सिच्छा और मात्रिभासा पे पहुत अधिक बल दिया तो अगर मात्रिभासा संबंधिक कोई इस तरह से स्टेटमेंट आ जाता है और आपको नहीं मालूम है तो मैं ट्रिक भी बता दे रहा हूं आप महात्मा गांधी लगा किया जिएगा पिछली बार भी परिच्छा में आ चुका है मैंने उनका स्टेटमेंट आपको बताया दे तो महात्मा गांधी एक महत्रपूर नाम है मात्रिभासा के संदर में उन्होंने मात्रिभासा पे बहुत अधिक बल दिया बहुत अधिक महतो दिया और उनका statement आप यहां भी देख सकते हैं मा के दूद के साथ हना ये मात्रिभासा की बात की जा रही है जो संस्कार और मीठे सब्द मिलते हैं उनके और पाट साला के बीच जो मेल चाहिए हाँ पाट साला के बीच जो मेल चाहिए वो किसे विदेशी माध्यम से अगर सीधे विदेशी माध्यम का आप रहु करिए तो वो क्या हो जाएगा वो भाव वो संबंद वो भाव विचार वो अभिव्यक्ति है आप नहीं दे पाएंगे नहीं कर पाएंगे तो ये बातें आपको समझना चाहिए मालीजे किसी कच्छा में बहु भासिक, मैंने कई मात्रिभासाओं का ऐसे बालक हैं कि कोई बालक, किसी बालक की मात्रिभासा कुछ है, किसी बालक की कुछ है, अलग-अलग मात्रिभासा है, ऐसी स्थितियों में अध्यापक को क्या करना चाहिए? तो ऐसी स्थितियों में अध्यापक को विभिन भासा सिच्छर सूत्रों का प्रयोग करते हुए, ऐसी स्थितियों में अध्यापक को सहायक सामग्रियों का प्रयोग करते हुए, इक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिबिटीज का प्रयोग करते हुए, ऐसी स्थितियों में अध्या अध्यापक की कुसलता पर निर्वर करता है कुसलता पुर्वक छात्र के भासा का विकास करना चाहिए इस प्रकार से आप यानि ऐसी स्थिती में अध्यापक को मात्री भासा का प्रयोग एक हथियार के रूप में करना चाहिए न कि उससे निरास होना चाहिए कि अलग-अलग मात्रिभासा से संबंधित बालक हैं तो उनकी मात्रिभासाओं का प्रयोग हतियार के रूप में करना चाहिए सिछण विधियों का प्रयोग करते हुए सिछण सूत्रों का प्रयोग करते हुए सायक सामग्रियों का प्रयोग करते हुए कुसलता अपनी कुसलता एक उचित रणनीत का प्रियोग करते हुए अध्यापक को बालक के भासा का विकास करना चाहिए मित्रो हमने आपको मात्री भासा पे इस तरह के हमारे लगातार वीडियोज हम दे रहे हैं अगर आपको हमारे पेट क्लासेंस देखिए हमारे पेट क्लासेंस मैं आपको बता दू कि सिटेंट के लिए मैं तो नहीं समझता कि इस से ब्यहतर आपको सबही सब्जेट। math, teaching आप ले लीजिए, सभी subject की, child psychology आप ले लीजिए, संस्कित आप ले लीजिए, सभी subjects की मैं बात कर रहा हूँ, पर्यावरण, सिच्छन का पार, मतलब सिच्छन के पार, सिटेंट का जिस तरह से हमने दिया है, आप बिलकुल जिन्छात्रों लिया हैं, उनसे आप खुदी उनसे आप मुचिये, कितने खुस हैं, तो आप लोग जो इस्ट मित्र भी भी नहीं ले पाए हैं, उनसे मैं कहूं साथ ही होते हैं, उनको हम कुछ बीडियो जिस तरह से प्रवाइड करते हैं, उनकी में हेल्प हम करते हैं, हमारा ये स्वाभाविक पक्रिया है, हम करते रहते हैं, हम करते रहते हैं, लेकिन अगर आपको संपूर बीडियो चाहिए, पूरा चाहिए, तो आप जरूर ये वा मैं आप प्रयोग करूँ आपको one of the best मैंने दो-तीन बार यह वर्ड यूस किया बिल्कुल आपका मन्खूस हो जाएगा यह WhatsApp नमबर आपने पर आपने नाइन त्री जिरो फाइफ जिरो सेवन सेवन फाइफ सिक्स नाइफ इस पे आप WhatsApp करिए आपको और भी यह वरी मुझी